दिनेश एक गरीब किसान था। वो किसानी करके ही अपना पालन पोषण करता था। उसके परिवार में उसकी माँ कुंती और पत्नी कुसुम रहा करती थी। एक बार की बात है, बारिश न होने के कारण हर जगह सूखा पड़ा था, जिस वजह से दिनेश खेती नहीं कर पा रहा था। बेचारा हताश परेशान होकर अपने घर की चौखट पर बैठा था। तभी उसकी पत्नी और माँ उसे समझाते हैं, बेटा दिनेश, अगर ऐसे ही तू उदास रहेगा तो कैसे काम चलेगा? तुझे इस तरह से परेशान देखकर हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। हाँ माँ जी बिल्कुल ठीक कह रही है, अपने आप को थोड़ा संभालने की कोशिश करो। देखो जीवन में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं, पर कहते हैं ना, अगर आज हमारा बुरा वक्त चल रहा है तो कल अच्छा भी आएगा। दुर्गा माता पर विश्वास रखिए, एक दिन सब ठीक हो जाएगा।
कुसुम, आखिर मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। तुम तो अच्छे से जानती हो, सूखा पड़ने के कारण दिन प्रतिदिन फसलें और ज्यादा खराब होती जा रही हैं। ऊपर से मैंने जो कर्ज लिया है वो भी नहीं चुका पाया। कर्जदार मुझे बार बार पैसे के लिए टोकते हैं। आखिर कब तक मैं उनसे नजरें चुराता रहूंगा?
मैं तुम्हारी परेशानी अच्छे से समझ रही हूँ, पर ऐसे उदास रहने से भी कुछ नहीं होने वाला। अगर उदास रहने से सारी परेशानियां खत्म हो सकती थी तो इंसान उदास होकर अपनी सारे परेशानियां खत्म कर सकता था। वही तो बेटा, बात को समझने की कोशिश कर और अंदर चल, थोड़ा सा खाना खा ले। तूने रात से कुछ नहीं खाया, अगर ऐसे ही भूखा पेट रहेगा तो क्या होगा? कुछ नहीं होने वाला उससे। चल अंदर।
अरे माँ, मुझे कुछ नहीं खाना, तुम और कुसुम जाकर कुछ खा लो, मुझे थोड़ा सा अकेला छोड़ दो। थोड़ा वक्त अकेला रहूंगा तो शायद मुझे अच्छा लगेगा। आज मुझे कर्जदारों को उनके पैसे वापस करने थे, लेकिन आज मेरा हाथ पूरी तरह से खाली है। मेरे पास एक रुपया भी नहीं है। अगर कर्जदार दरवाजे पर आते हैं तो मैं उन्हें क्या जवाब दूंगा, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। कभी कभी तो दिल करता है नदी में कूद कर जान दे दूं।
खबरदार, अगर आज के बाद आपने जुबान से तुमने ऐसी बातें निकाली तो। अरे तुम्हें क्या लगता है, परेशान सिर्फ तुम हो? तुम्हारे साथ साथ ये पूरा परिवार भी परेशान है। पर अगर मरना ही हर परेशानी का हल होता तो इंसान कब का मर चुका होता। हाँ बेटा, बहू बिल्कुल ठीक कह रही है, अपनी जुबान से कभी ऐसी बातें मत बोलना तुम। तुझे देखकर ही तो हम जी रहे हैं, और अगर तू ही ऐसी बातें करेगा तो हम क्या करेंगे जी कर। लेकिन तभी कुसुम देखती है कि कुछ कर्जदार उसके घर की ओर आ रहे हैं। ये देखकर दिनेश और उसका पूरा परिवार थोड़ा घबरा जाता है। लेकिन वो दो कर्जदार श्याम और नरेंद्र दोनों दिनेश के पास आते हैं और गुस्से में बोलते हैं,
क्या बात है दिनेश, कर्ज लेते वक्त तो तूने बड़ी बड़ी बातें की थी, है कि समय पर तू हमारे सारे पैसे वापस कर देगा, पर अब तो देखते देखते चार महीने बीत गए हैं, लेकिन तूने अभी तक हमें हमारे पैसे वापस नहीं किए। क्या चाहता है तू, है कि तुझे और तेरे पूरे परिवार को धक्के मारकर निकाल कर घर में ताला लगा दे?
अरे श्याम, मुझे तो लगता है इस भिखारी दिनेश के साथ यही करना होगा, तब जाकर ही इसे समझ में आएगा कि कर्ज लेना तो बड़ा आसान होता है, लेकिन जब कर्ज चुकाने की बारी आती है तो इंसान लाचार और बेबस हो जाता है। और जब कर्ज को चुकाने की औकात ना हो तो कर्ज लिया क्यों तूने, है? देखो, आप दोनों अच्छे से जानते हो इस साल बारिश ने हमें कितना परेशान किया। सूखा पड़ने के कारण खेती नहीं हो पा रही, जिस वजह से इस बार मेरा बिल्कुल भी मुनाफा नहीं हुआ। मुनाफा तो छोड़िए, मैं खेती ही नहीं कर पाया। मैं आपको कहां से पैसे दूंगा? वो तेरी परेशानी है कि तू पैसे कहां से देगा। तू चाहे चोरी कर या किसी का मर्डर कर, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। हमें हमारे पैसे चाहिए। भाई आखिर कब तक हम लोग इंतजार करते रहेंगे?
वो दोनों गुस्से में दिनेश के घर के दरवाजे पर गुस्से में जोर जोर से लात मारने लगते हैं। दिनेश और उसका पूरा परिवार श्याम और राजेंद्र से माफी मांगने लगता है।
भाई साहब, मुझे बस एक महीने का समय दीजिए, मैं आपकी पाई पाई चुका दूंगा, लेकिन भगवान के लिए मेरे घर को नुकसान मत पहुंचाइए। मैंने बहुत मेहनत से इस घर को बनाया है।
हाँ बेटा, जैसे दिनेश मेरा बच्चा है वैसे ही तुम दोनों भी मेरे बच्चे ही हो। अपनी इस माँ पर थोड़ा सा रहम करो, बस एक महीने का और समय दे दो। अगर एक महीने में हम तुम्हारा कर्ज वापस नहीं कर पाए तो तुम हमें घर से धक्के मारकर निकाल देना।
ठीक है, आज सिर्फ और सिर्फ मैं दिनेश की माँ की वजह से ही दिनेश को एक महीने का वक्त और दे रहा हूं। उसके बाद मैं किसी की नहीं सुनूंगा।
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बच्चे, अपनी माँ पर तरस खाने के लिए। बाकी हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि हम तुम्हारा पैसा समय रहते ही चुका दे। श्याम और राजेंद्र दोनों दिनेश को एक महीने का समय देकर वहां से चले जाते हैं। उनके जाते ही दिनेश परेशान होकर अपने घर में दुर्गा माता की पूजा करने लगता है और उनसे प्रार्थना करता है।
हे दुर्गा माँ, हम पर रहम कर, बारिश कर दीजिए। बारिश ना होने के कारण हम लोग अपना काम नहीं कर पा रहे हैं और इस वजह से हमारी स्थिति दिन प्रतिदिन खराब होती चली जा रही है। थोड़ा हम पर रहम कीजिए दुर्गा माँ, अब हम किसके भरोसे रहेंगे?
हाँ माँ, हम पर रहम कर, हम तो तेरे ही बच्चे हैं ना, और अपने बच्चों को इस तरह से परेशान करके तुझे क्या मिल रहा है? और ठीक शाम को बहुत जोरों से बारिश शुरू हो जाती है। बारिश देखकर दोनों पति पत्नी बहुत खुश होते हैं। अगले ही दिन से वो तीनों मिलकर खेती करने के लिए अपने खेत जाते हैं। कुंती एक टोकरी में खाने का डब्बा और पानी की बोतल लेकर जा रही होती है, तो वहीं कुसुम एक हाथ में खेती करने का हल लेकर खेत की ओर बढ़ रही होती है। अब तीनों खेत पर पहुंचकर साथ में मिलकर खेती कर रहे होते हैं।
माँ, आज तो हमने अच्छे से खेती की है, बस अगर ऐसे ही मौसम ठीक रहा तो देखना जल्द से जल्द हम अपना कर्जा चुका देंगे।
हाँ बेटा, ये जो कुछ भी हो रहा है ना, सब दुर्गा माँ की वजह से ही हो रहा है। दुर्गा माँ बस ऐसे ही अपना आशीर्वाद मेरे पूरे परिवार पर बनाए रखना। शाम होते ही तीनों अपने घर की ओर निकल रहे थे।
तभी अचानक से दिनेश का पैर फिसल जाता है और वो एक बड़े से पत्थर के ऊपर गिर जाता है, जिस वजह से दिनेश के सिर में और पैर में बहुत ज्यादा चोट लग जाती है। दिनेश को इस तरह घायल देखकर कुंती और कुसुम दोनों घबरा जाती है और वो दोनों आसपास के लोगों की मदद लेकर दिनेश को अस्पताल लेकर जाती है, जहां डॉक्टर दिनेश के सिर में और पैर में पट्टी कर देते हैं और बोलते हैं,
जो देखिए इनके पैर में फ्रैक्चर हुआ है, इसीलिए लगभग छह महीने तक इन्हें बेड रेस्ट की जरूरत है। इन्हें कहीं जाने मत दीजिएगा आप लोग, और हाँ, जितना हो सके उतना इनका ख्याल रखना। इन्हें आराम की सख्त जरूरत है, तभी इनका पैर ठीक हो पाएगा।
डॉक्टर की बातें सुनकर दिनेश का पूरा परिवार उदास हो जाता है। वो तीनों जैसे तैसे अपने घर आ जाते हैं। घर आने के बाद दिनेश उदास और बेहोश होकर अपने बिस्तर पर लेट जाता है। अगली सुबह दोनों सास बहू मिलकर खेती करने के लिए खेत जाते हैं। वो दोनों जैसे तैसे खेती कर रही होती है, तभी दिनेश भी वहाँ खेती करने के लिए आ जाता है। दिनेश को देखकर कुंती और कुसुम हैरान हो जाते हैं और वो दोनों उस पर गुस्सा करने लगते हैं। दिनेश, तेरा दिमाग तो ठीक है ना? डॉक्टर ने तुझे मना किया है ना बाहर आने से, फिर तू क्यों आया है? अभी कल ही तो हम तुझे हॉस्पिटल से लेकर आए हैं और आज तू खेत में आ गया। तुम बात को समझने की कोशिश क्यों नहीं करते हो? कल डॉक्टर ने जो कुछ भी कहा है तुम्हारे सामने ही तो कहा है ना, फिर क्यों तुम यहाँ आए हो? और अगर अभी गलती से भी तुम्हें कहीं लग गई तो और लेने के देने पड़ जाएंगे। तुम चुपचाप घर जाओ, हम कर लेंगे यहाँ पर जो करना है। कुसुम और कुंती के इतना कहने के बावजूद दिनेश उन्हें कोई जवाब नहीं देता और चुपचाप खेती करने लग जाता है। वो अकेले ही सारा काम बड़ी तेजी से कर रहा था। ये सब देखकर कुंती और कुसुम दोनों हैरान थे। थोड़ी देर बाद कुंती को बहुत जोर से प्यास लगती है और कुंती देखती है कि उसके पानी के बोतल में तो पानी है ही नहीं। वो अपनी बहू को पानी लेने के लिए घर भेजती है। कुसुम घर आकर पानी की बोतल में पानी भर रही होती है। तभी दिनेश के कमरे से दिनेश की आवाज आती है। दिनेश को देखकर कुसुम हैरान हो जाती है। अरे, अगर ये यहाँ है तो खेत में किसानी कौन कर रहा है? कुसुम को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वो बहुत ही हैरान हो जाती है। तभी कुसुम अपने पति से कहती है, एक बात बताओ, तुम यहाँ हो तो खेत में किसानी कौन कर रहा है?
अरे कैसी बातें करते हो तुम लोग, तुम भूल गई क्या? सुबह तुम और माँ दोनों साथ में ही किसानी करने के लिए गए थे।
अरे पर तुम अभी खेत में आए थे ना किसानी करने के लिए। तुम्हें माँ और मैंने बहुत डांटा था, लेकिन तभी तुम जबरदस्ती काम में लग गए। फिर तुम अचानक से यहाँ कैसे आ गए?
अरे तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना कुसुम, तुम्हें पता भी है मैं अपना पैर हिला भी नहीं पा रहा हूं और तुम बात कर रही हो कि मैं चलकर खेत पर गया था।
दिनेश की बातें सुनकर कुसुम समझ जाती है कि दुर्गा माता स्वयं उनकी मदद करने के लिए खेत पर किसानी करने के लिए आई थी। कुसुम दुर्गा माता को देखने के लिए भागते हुए खेत पर आती है।
पर वो देखती है कि वहाँ पर दिनेश है ही नहीं। तभी वो अपनी सास से बोलती है, माँ जी वो कहाँ चले गए? अरे अभी तो यही था, अचानक से कहाँ चला गया? ये इस लड़के ने तो मुझे दुखी कर दिया है कुसुम। कुसुम अपनी सास को सारी बातें बताती है, जिसके बाद दोनों सास बहू की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो दोनों घर जाकर दुर्गा माता को शुक्रिया अदा करते हैं और देखते ही देखते एक महीना गुजर जाता है। एक महीने बाद दिनेश के खेत में सोने और चांदी की फसल लहरा उठती है। ये सब देखकर दिनेश का पूरा परिवार बहुत खुश था और वो सब मिलकर अपना कर्ज भी चुकता कर देते हैं और साथ ही हंसी खुशी अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं।
बसंती और रघुनाथ दोनों रात भर बहुत परेशान रहे, क्योंकि उनकी बेटी सोनिया ने ठान लिया था कि वो शहर जाकर नौकरी करेगी। लेकिन बसंती और रघुनाथ सोनिया को अकेले नहीं जाने देना चाहते थे। इसी बात पर ही शाम के समय उन तीनों में काफी अच्छी खासी बहस हो गई थी।
बेटी सोनिया, जो शहर जाता है कभी गांव वापस नहीं आता।
बाबा, तो क्या आप चाहते हैं कि मैं सारी जिंदगी इस गरीबी में निकाल दूं? देखो, इस घर की हालत देखो। जब मैं शहर जाकर पढ़ाई कर सकती हूँ तो नौकरी क्यों नहीं कर सकती बाबा? सोनिया बेटा, हमने तुम्हें शहर इसलिए पढ़ाया ताकि तुम आज के जमाने के साथ मिलकर चल सको। लेकिन बेटा, नौकरी, मैं तो सोच रही थी कि तेरी अच्छे घर में शादी कर देते हैं। नहीं, मुझे कोई शादी वादी नहीं करनी है। मैं कल सुबह की बस पकड़कर शहर चली जाऊंगी और मुझे समझाने का कोई फायदा नहीं है। ये मेरा आखिरी फैसला है। सुबह सवेरे ही सोनिया तैयार होकर खड़ी थी।
एक बार और सोच ले, सोच ले बेटा सोनिया, शहर में नौकरी इतनी आसानी से नहीं मिलती है।
आप उसकी चिंता बिल्कुल भी मत करो। मेरी कॉलेज की सहेली है ना, उसने कहीं पर नौकरी की बात की हुई है। दोनों पति पत्नी कुछ नहीं कर पाए। सोनिया उन दोनों को वहां छोड़कर शहर चली गई। रघुनाथ और बसंती दोनों बेहद गरीब थे। रघुनाथ गांव के जमींदार के खेतों में काम किया करता था। जैसे तैसे करके उसने अपनी बेटी को पढ़ाया लिखाया था। रघुनाथ की इच्छा थी कि वो अपनी बेटी की शादी किसी पढ़े लिखे नौकरी पेशा लड़के से करेगा, लेकिन इसके विपरीत सोनिया के सपने बहुत बड़े बड़े थे। वो शहर जाकर नौकरी करना चाहती थी। वो गरीबों जैसी जिंदगी नहीं जीना चाहती थी। बसंती और रघुनाथ माँ दुर्गा को बहुत मानते थे। वो सुबह सवेरे स्नान आदि करके माँ दुर्गा की पूजा अर्चना किया करते थे। सोनिया के चले जाने के बाद, क्या हुआ, तुम इस तरह क्यों बैठे हो? तबीयत तो ठीक है ना?
कुछ समझ में नहीं आ रहा, तबीयत खराब है या मेरा मन उदास है। चल मैं काम पर जा रहा हूँ और तू अपना ध्यान रखियो।
सोनिया के चले जाने के बाद घर कितना खाली खाली लग रहा है। बस माँ दुर्गा उस पर कृपा करें, उसे नौकरी मिल जाए।
हाँ, उसे नौकरी मिल जाए।
वो हमारे जैसा गरीब नहीं रहना चाहती थी, इसलिए हमें छोड़कर चली गई।
कैसी बातें कर रहे हो जी, छोड़कर थोड़ी ही गई है, शहर में नौकरी करने गई है।
तुम तो उसकी माँ हो, क्या नहीं जानती थी तुम्हारी सोनिया के सपने कितने बड़े बड़े हैं? देख लेना, वो वापस नहीं आएगी।
दुखी मन से रघुनाथ काम पर चला जाता है और वहां जाकर पता चलता है कि जमींदार ने अपना घर और खेत सब दूसरे जमींदार को बेच दिया है और हमेशा हमेशा के लिए अपने बेटे के पास विलायत चला गया है। दूसरा जमींदार बहुत ही बुरा इंसान था।
भाई क्या नाम है तुम्हारा?
रघुनाथ है साहब।
ठीक है, इधर आओ। देखो, इस जमीन पर यहाँ से वहां तक मुझे गेहूं की फसल लगानी है, इसलिए जमीन को जोत कर तैयार करो और ये काम दो घंटे के अंदर खत्म हो जाना चाहिए, क्योंकि उसके बाद मुझे बहुत सारे काम हैं। दो घंटे का मतलब दो घंटे।
लेकिन मालिक, ये कैसे संभव है? इतना बड़ा खेत दो घंटे में जुत ही नहीं सकता।
जमींदार को रघुनाथ के ऊपर गुस्सा आता है। वो रघुनाथ को जोरदार थप्पड़ मारता है, जिसके कारण रघुनाथ नीचे गिर जाता है और उसके माथे पर चोट लग जाती है।
तू मुझे सिखाएगा कि खेती बाड़ी कैसे की जाती है और कितना समय लगेगा? मैंने कहा ना, दो घंटे में ये सब कुछ तैयार होना चाहिए।
ये कहकर वो वहां से चला जाता है। दो तीन किसान मजदूर भी वहां पर थे। वो रघुनाथ को उठाते हैं। रघुनाथ के माथे से खून बह रहा था।
इसमें मेरी क्या गलती थी जो काम दो घंटे में हो ही नहीं सकता? मैं तो बस वही कह रहा था।
रघुनाथ पूरी कोशिश करता है कि दो घंटे में काम खत्म हो जाए। बाकी मजदूर पसीने से तरबतर काम में लगे हुए थे। जमींदार वहां पर आता है। मजदूरों को इस तरह काम करता हुआ देखकर वो जोर से हंसता है।
<laughs> बगैर लात घूसा खाए तुम लोग काम ही नहीं कर सकते। देखा, एक को थप्पड़ मारा तो बाकी सब कैसे डर के मारे काम करने लगे।
और ये तो शुरुआत थी। जमींदार का जुल्म सभी पर बरसने लगा। रघुनाथ पर तो कुछ ज्यादा ही था, क्योंकि रघुनाथ कभी-कभी उसकी बात का विरोध कर देता था। ऐसा ही एक दिन था जब रघुनाथ पर जमींदार का कहर बरसता है।
क्या कहा तुमने कि तुम थक गए हो? थक गए हो तो यहाँ क्या कर रहे हो? जाओ घर जाओ।
मालिक, मैंने कहा कि थोड़ी देर आराम करके मैं ये काम खत्म कर दूंगा, मुझे काम से मत निकालो।
रघुनाथ की बात सुनकर जमींदार डंडे से उसकी पिटाई कर देता है और रघुनाथ नौकरी ना चली जाए इस डर के मारे सारे काम करने लगता है। शाम को जब घर पहुंचता है, हे माँ दुर्गा, देख रही हो, इंसान होकर उसे कितना घमंड आ गया है, कितनी बुरी तरह मारा है इनको।
हाँ, बहुत दर्द हो रहा है। सोनिया की माँ।
मत बुलाओ मुझे सोनिया की माँ, कितने दिन हो गए उस लड़की को शहर गए हुए। मजाल है जो उसने हमें एक चिट्ठी या फोन करके बताया हो कि वो ठीक ठाक भी है या नहीं। जब छोटी थी तो कहती थी, बाबा आपका सहारा बनूंगी, आप पर कोई भी अत्याचार नहीं होने दूंगी। अब कहाँ है उनकी बातें, कहाँ है वो?
क्यों मन छोटा करती है? माँ दुर्गा सब ठीक करेगी। अहंकार तो रावण का भी कभी नहीं रहा, फिर जमींदार कौन से खेत की मूली।
रात भर रघुनाथ का शरीर दुखता रहा। अगले दिन दोपहर तक वो बिस्तर से नहीं उठ पाया और उधर जमींदार ने एक नौकर को रघुनाथ के घर भेज दिया।
रघुनाथ जल्दी चलो, मालिक तुम्हें बुला रहे हैं और वो बहुत गुस्से में हैं। देख भाई, तेरी नौकरी चली जाएगी। मेरा फर्ज था कि तुझे आकर बताऊं।
अरे भैया, क्या तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा? इनको कितनी चोट लगी है। चोट की वजह से इन्हें बुखार भी आ गया है। जाओ जाकर अपने मालिक से कह दो कि रघुनाथ आज काम पर नहीं आएंगे।
सोच ले रघुनाथ, अगर तू काम पर नहीं आया तो तेरा काम छूट जाएगा और फिर इस उम्र में तुझे काम कौन देगा? और तुझे ये भी पता है ना कि जमींदार की पहुंच कहाँ तक है, वो तुझे काम पर नहीं लगने देगा कहीं भी।
हाँ बसंती, ये बिल्कुल सही कह रहा है। काम पर तो जाना ही पड़ेगा, वरना हम दाने दाने को मोहताज हो जाएंगे।
रघुनाथ नौकर के साथ चला जाता है। बसंती माँ दुर्गा की तस्वीर के सामने खड़े होकर उनसे प्रार्थना करती है कि उनके ऊपर और अत्याचार ना होने दे। फिर वो काम करने लगती है। थोड़ी देर में दरवाजे पर दस्तक होती है तो बसंती दरवाजा खोलती है तो सामने सोनिया खड़ी थी। सोनिया, तुम आ गई, तुम्हें याद अपने बूढ़े माँ बाप की। कैसी बातें कर रही हो माँ, मैं तुम दोनों को कैसे भूल सकती हूँ? तुम दोनों ने ही तो मुझे इतना पढ़ाया लिखा है कि आज मेरी अच्छी जगह नौकरी लग गई है। क्या तो सच कह रही है सोनिया? अगर ऐसा है तो ये तो बहुत खुशी की बात है। माँ, बाबा कहाँ हैं? सोनिया की बात सुनकर बसंती फूट फूट कर रोने लगती है और उसे सारी बात बता देती है, जिसे सुनकर सोनिया को बहुत गुस्सा आता है और वो सीधा पुलिस स्टेशन पहुंच जाती है। वहां पर वो जमींदार के खिलाफ रिपोर्ट कर देती है। पुलिस जमींदार से बात करने के लिए जाती है तो सब देखते हैं कि जमींदार सभी किसान मजदूरों की बड़ी बेरहमी से पिटाई कर रहा है। ये देखकर पुलिस वाले उसे गिरफ्तार कर पुलिस स्टेशन ले जाते हैं। रघुनाथ सोनिया को देखकर हैरान हो जाता है।
चलो बाबा, घर चलो। देखो तो इस जमींदार ने तुम्हें कितना मारा है। अब पुलिस उसे मारेगी और आप लोगों को इंसाफ मिलेगा।
वो सब तो ठीक है, लेकिन तू अचानक शहर से गांव कैसे आ गई?
क्योंकि मुझे शहर में बहुत अच्छी नौकरी मिल गई है और एक घर भी मिला है। मैं आप दोनों को लेने आई हूँ। मैं तो बस ये आप लोगों को बताने आई थी कि अपनी तैयारी कर लो। अगले हफ्ते आप लोगों को मैं हमेशा हमेशा के लिए अपने साथ ले जाऊंगी।
क्या तुम सच कह रही हो?
हाँ बाबा, बिल्कुल सच कह रही हूँ। मुझे पता है आप लोग सोच रहे होंगे कि शहर चली गई है तो तुम दोनों को भूल गई हूँ, है ना? मैं तुम दोनों के लिए ही शहर में नौकरी करना चाहती थी, क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि आप लोग यहाँ परेशान रहें। ये सुनकर रघुनाथ खुश होता है। सोनिया दो दिन उनके पास रुकती है। बसंती उसके लिए उसकी पसंद के खाने बनाती है और फिर कहती है, अगले हफ्ते सारे सामान के साथ तैयार रहना, वो उन दोनों को शहर ले जाएगी। दो दिन बाद सोनिया चली जाती है, लेकिन जैसे वो जाती है उसी दिन शाम को घर का दरवाजा बजता है। अरे सोनिया, क्या हुआ बेटा? क्या तुम्हारी बस छूट गई है? अरे माँ, मुझे अंदर तो आने दो। क्या सारे सवाल जवाब दरवाजे पर ही करोगी? और बस क्यों छूटेगी? मैं तो अभी अभी शहर से आ रही हूँ। ये ये तू क्या कह रही है? दो तीन दिन से तो तू हमारे साथ ही थी, आज सुबह ही तो तू गई थी, क्या तू भूल गई है? माँ, कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हो? मैं अभी अभी शहर से आई हूँ आप दोनों को लेने के लिए। आप दोनों के लिए खुशखबरी है, मुझे शहर में बहुत अच्छी नौकरी मिल गई है। और जल्दी से अब सामान पैक कर लो, मैं तुम दोनों को लेने आई हूँ, हम सब साथ रहेंगे। सोनिया की बात सुनकर बसंती और रघुनाथ हैरान थे। एक दूसरे की तरफ वो देख रहे थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि दो तीन दिन जो लड़की उनके पास थी वो कौन थी भला। तभी वो दोनों माँ दुर्गा की तस्वीर की तरफ देखते हैं और उन्हें समझ में आ जाता है कि माँ दुर्गा ही बेटी बनकर आई और उन्हें जमींदार के जुल्मों से बचा लिया। माँ, बाबा, क्या हो गया है आप दोनों को? कहाँ खो गए हो? आपकी बेटी इतने दिनों बाद शहर से आई है, मेरे गले नहीं लगेंगे? और हाँ माँ, सारा सामान पैक कर लो, जो जरूरत का है मैं तुम दोनों को शहर लेकर जाऊंगी। मैं तुम्हारी बेटी नहीं, बेटा हूँ। जानती हूँ अगर मैं उस दिन जिद करके ना जाती तो तुम लोग मुझे कुछ नहीं करने देते, पर मैं आप दोनों की कसम खाकर कहती हूँ, मुझे आप दोनों की बहुत परवाह है। अब मेरी नौकरी लग गई है, अब बस मेरे साथ चलो। रघुनाथ और बसंती दोनों ही सोनिया की बात सुनकर उसे गले लगा लेते हैं। उनके बीच सारे गिले शिकवे दूर हो जाते हैं। उधर रघुनाथ और बसंती दोनों जानते थे कि उनकी मदद करने वाली और कोई नहीं, उनकी माँ दुर्गा थी, जो उनकी बेटी का रूप धरकर उनके पास आई थी। दो तीन दिन के बाद ही सोनिया अपने माँ बाप को अपने साथ हमेशा हमेशा के लिए ले जाती है। अब उन लोगों के सारे कष्ट दूर हो चुके थे माँ दुर्गा की कृपा से। अब वो अपनी बेटी के साथ खुशी खुशी रहते थे।